अगर आपको सच में अपने बालों को लंबा करना है, बहुत ही फास्ट अपने बालों को मोटा घना करना है, या आपके बाल समय से पहले सफेद हो रहे हैं, उसे आपको नेशुरली बिलेक करना है, अपने बालों पर साइन लाना है, या आपके हैर फोल को जीरो करना है, ये स तो आज में आपके लेकर आई हैं बहुत ही बहुत ही बहुत को बढ़ाने के लिए आपके हेर रूट को इस पर बहुत सरे फायदा आपके बालों को मिलेंगे इस पर आपके बालों पर किसी ने इस पर के बारे में सुना होगा और ना ही अपने बालों पर इसका यूज candles कीा वह लेकिन इस पर प्रेस पर को यहां पर इउज करना इस पर बॉखत ही बेनिवीजल होती है इसकी पात्य हमारे बालों के लिए और इसको हम खाने में भी यूज करते हैं इसलिए हमारे hair रिट को इस्टोन करती है हमारे बालों की length को बहुती fast बढ़ाने में help करती है आपके बाल जो ज़ड़ गए है वहाँ पर यह regrow hair करने में help करती है तो आपको यहाँ पर फ्रेस पतिया ले लेना है फिर यहाँ पर आपको इसका पतिया ले लेना है अगर आपके पास फ्रेस पति नहीं है तो आप यहाँ पर online भी इसका powder available होते हैं आप वहाँ से purchase करके यहाँ पर आप powder का यूज करें इस पेक को बनाने के लिए और जिनके पास यह पतिया मिल जाएंगी तो यहाँ पर फ्रेस पतियों का यूज करें इस पेक को बनाने के लिए दोनु चीज़े आपके बालों की growth को बढ़ाएंगी या पत्ते को या powder आपके बालों की hair root को strong करेंगी बहुत ही fast आपके बालों को लंबा करेंगी इस पेक से आपके hair root बहुत ही अच्छे से strong होते हैं आपकी scalp जो है अच्छे से clean होती है फिर आपको यहाँ पर लेना है दही और एक अंडा अगर आप अंडा अपने बालों पर नहीं लगाती हैं तो आप इसे skip कर दे और यहाँ पर आप दही की quantity बढ़ा दे या आप यहाँ पर rice का water भी ले सकती है rice भी यहाँ पर ले सकती है इस पेक को बनाने के लिए आपको अगर अंडा नहीं लगाना है तो आप यहाँ पर rice या दही की quantity बढ़ा सकती है सबसे पहले यहाँ पर हमें पतियों कर लेना है जिसलिके अच्छे से यह smooth paste बन जाए फिर हमें इसमें बिलाना है curd और egg तो आप यहाँ पर पत्ती मिक्षी में ले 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 और इसमें आपको दही लाल देना है इसलिके आपको पीसना है यहाँ पर आपको पानी का यूज नहीं करना है नहीं तो यह बहुत ही पतला हो जाएगा और इस पेक को आपको हब्ती में दो बर अपने बालो पर अपलाई करना है जिससे कि आपकी बाल की रोध बढ़ जाए और आपके बाल जो हैं बहुत ही फाराश्ट लंबे हो और जिनको भी बालो की जडने की समस्या है जो अनके बाल बहुत तूट रहे हैं किसी भी रेमिणी से उनके बालो पर कोई भी असर नहीं हो रहा है तो आप इस पेक को एक महीने के लिए इसमेल को बिल्कु जीर हो जाएगी आपके बालो की लेंth बढ़ेगी आपके बालों पे sign आएगी, आपके बाले श्मूज सीर्की sign हो जाएगे, आपको दो मुहें बालों की समस्या नहीं होगी, तो यहां पे आपको इसे ग्राइंड कर लेना है, आप चाहें तो इसे अंडे के साथ ग्राइंड कर ले या अंडा बाद में भी आप डाल सकती हैं, तो मैंने यहां पर सभी चीज़ों डाल दी हैं अच्छे साम को इससे ग्रैंड कर लेंगे आप इसमें पाने का य्यूज नहीं करें नहीं तो यह पतला हो जाएगा क्योंकि इसमें अंड़ा डाला हुआ है जिससे कि इसकी तो ठिकने से बहुत ही कम हो जाएगी इसलिए आप वह पाने करहें हैं आप को एसे आपको गंदे लगा करूंacious अबसें बालों को खोड़ना औरी निदे Ao नहीं है आपको ढलाप बन एक हैर को हिल या आपको द्राइक हर लाप यूजेस नहीं है आपको जैसे समझ में आप इसफेक को लगाए और दो घंटे के विए अपने बारका अच्छे सब्सक्राइब तो आपके बालों एक साइन आजाएंगे तो आपके बालों पर बहुत ही अच्छा जरूब आपके बालों को बहुत सारे फायदा दे च्टॉन्गाइब पहुत है लिए बहुत फास्ट होंगे new hair growth promote होंगे इसलिए इस पेक को आप हफ्ते में दो बार लगाए फिर इसके फायते देखे आपके बालों के लिए अगर आपको वीडियो अच्छी लेगे तो प्लीज आप वीडियो को लाइक करना ना भूले तो मिलते ने ने इस वीडियो में अबिकले बसित नहीं बाइब बाइ